तो हमेशा की तरह आपका एक बार फिर से स्वागत है। वैसे मैं फ़िलहाल मैं आउट ऑफ टाउन हूँ तो थोड़ा बैकग्राउंड चेंज भी दिख रहा होगा। तो आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ, बहुत सारे लोगों का कमेंट था कि hbnc का जो फॉर्मेट होता है तो उसको किस तरीके से भर सकते हैं। उसमें बहुत सारे ऑप्शन दिए हुए रहते हैं और उसमें जो भी जांच करने का होता है, गर्भवती को जांच करने का होता है, बच्चे को जांच करने का होता है, तो ऐसा कोई इंस्ट्रूमेंट आशा को अभी तक मिला नहीं है जिसमें कि टेम्परेचर मापे और भी बहुत सारे चीज़ है जिसको मापने के बाद उसमें भरना पड़ता है। तो वो सब इंस्ट्रूमेंट तो अभी आशा के पास है ही नहीं, तो उन सब चीज़ का डिटेल आशा अपने दिमाग से एवरेज में कुछ भी डाल देती है। तो वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहना, क्योंकि इसमें फुल डिटेल के साथ hbnc या फिर ghar ka Daura का जो फॉर्मेट होता है उसके बारे में बताया जाएगा।
तो ये रहा ghar ka Daura वाला फॉर्मेट, इस यही है ghar ka Daura hbnc वाला फॉर्म। तो देखिए सबसे ऊपर ये वाला पहला पार्ट है जिसको फाड़ करके यहाँ से आशा ऊपर वाला पार्ट रख लेती है अपने पास। यहाँ से ऐसे मोड़ करके फाड़ना पड़ता है इसको। वैसे कैंची का साइन दिया है। और नीचे वाला जो पार्ट है वो हॉस्पिटल में जमा होता है या फिर आशा फैसिलिटर जमा ले लेती है। दूसरे तरफ से भी दिखा देता हूँ। देखिए ऊपर वाला पार्ट आशा के लिए है, नीचे वाला पार्ट हॉस्पिटल या फिर आशा फैसिलिटर के पास रहता है। तो सबसे पहले ऊपर वाला पार्ट मैं भर के दिखाता हूँ किस तरीके से भरना है, कौन सा ऑप्शन में क्या-क्या भरना है, क्या-क्या ऑप्शन दिया हुआ है। तो थोड़ा जूम करके आपको दिखाता हूँ। देखिए वहाँ सबसे ऊपर दिया है नवजात शिशु एवं माता की देखभाल के लिए hbnc हेतु girihabharaman। तो थोड़ा जूम करके आपको दिखाता हूँ। देखिए कौन से जगह पे क्या-क्या ऑप्शन दिया है। तो देखिए वहाँ दिया है गांव का नाम, साइड में देख सकते हैं यहाँ पे दिया है गांव का नाम। तो जो भी महिला का गांव है उसका नाम लिखना है, कार्ड में ओबियसली लिखा होगा। तो उसके बाद सेकंड नंबर पे दिया माता का नाम, जो भी उस औरत का नाम है जिनका बच्चा हुआ उनका नाम लिख देना है। उसके बाद प्रसव की तिथि, जिस दिन बच्चे की पैदाइश हुई है उस दिन का डेट डालना है, दिन महीना साल लिख देना है। उसका नीचे दिया प्रसव का समय, जितने बजे बच्चे की पैदाइश हुई थी वो टाइम लिख देना है, और एएम में पैदा हुई या पीएम में पैदा हुई वो सब आपके कार्ड में लिखा हुआ है, वहाँ से आपको यहाँ पे लिख देना है। उसके बाद प्रसव का प्रकार जो है, यहाँ दो ऑप्शन दिया है, एक सिजेरियन शल्य क्रिया या फिर सामान्य। अगर बच्चा ऑपरेशन करके हुआ है तो सिजेरियन शल्य क्रिया आपको टिक मारना पड़ेगा, अगर नॉर्मल में बच्चा पैदा हुआ है तो सामान्य वाला पे टिक मारना पड़ेगा, आपको पता होगा। उसके बाद अस्पताल से छूटने की तिथि, बहुत सारी जो औरत होती है वो जिस दिन बच्चा होता है उसी दिन घर आ जाती है। बहुत सारे गर्भवती का जो बच्चा होता है वो दो दिन बाद या तीन दिन बाद हॉस्पिटल से घर आती है। तो जिस दिन अस्पताल से छूटा वो घर आई उस दिन का यहाँ पे डेट भर देना है। उसके बाद दूसरे तरफ आपको लेके दिखाता हूँ। देखिए यहाँ दिया है स्वास्थ्य उपकेंद्र का नाम, तो जो भी आपका उपकेंद्र है जिससे आप जुड़े हुए हैं उसका नाम लिख देना है। उसका पिता का नाम, जो भी औरत है उसके पति का नाम लिखना है, या फिर मतलब बच्चे का जो पिता है उनका यहाँ नाम लिख देना है। तो यहाँ कंफ्यूज मत होना, बच्चे के पिता का नाम लिखना है और जो औरत थी जिनका बच्चा हुआ उनके पति का नाम लिखना है। उसका दिया प्रसव का स्थान, तो अगर प्राइवेट या फिर सरकारी हॉस्पिटल में हुआ है तो आपको स्वास्थ्य केंद्र वाले पे टिक मारना है, यदि घर पे हुआ था तो घर वाले में टिक मारना है। तो यहाँ से आप पता कर सकते हैं, यहाँ आपको पूरा जानकारी मिल जाएगा कि अगर प्राइवेट या सरकारी में हुआ या फिर घर में हुआ तो तीनों जगह के लिए ghar ka Daura भरना पड़ता है। उसके बाद नीचे दिया है स्तनपान की शुरुआत, मतलब जो बच्चे को दूध पिलाया जाता है तो एक घंटे के अंदर भी पिलाया जाता है या फिर एक घंटे के बाद या चौबीस घंटे के बाद। अगर बच्चा नॉर्मल रहता है या मम्मी नॉर्मल रहती है, कोई दिक्कत नहीं होती, तो एक घंटे के अंदर ज़्यादातर उनको दूध पिला दिया जाता है। तो एक घंटे के अंदर वाले पे टिक मारना है। बहुत बार होता है बच्चा बेहोश होता है या मम्मी बेहोश होती है तो एक घंटे के बाद या फिर चौबीस घंटे के बाद दूध पिलाया जाता है। तो आपको पता होगा कितने घंटे के अंदर या फिर कितने घंटे के बाद दूध पिलाया, उतना आपको यहाँ पे टिक मार देना है। उसके बाद नीचे दिया माता की स्थिति, तो जीवित ही होगी ज़्यादातर, तो जीवित ही होती है जो भी औरत है जिनका बच्चा हुआ हो, अगर वो जीवित है जीवित लिख देना, अगर मर गई है तो मृत्यु वाले में टिक मारना है। उसके बाद साइड में लेके आता हूँ मैं आपको, तो साइड में दिया है पीएचसी का नाम, जो भी हॉस्पिटल आपका नज़दीकी है जिससे आप जुड़े हुए हैं उस हॉस्पिटल का नाम लिखना है। उसका नीचे दिया है आशा का नाम, तो आशा अपना यहाँ नाम लिख देगी। उसका बच्चे का लिंग, अगर लड़का पैदा हुआ है तो पुरुष पे टिक मारना है और लड़की पैदा हुई तो महिला पे टिक मार देना है। उसके जन्म के समय वजन ग्राम में, मतलब वो कार्ड में लिखा होगा बच्चे की जब पैदाइश हुई, जब बच्चा पैदा हुआ तो उस टाइम कितने वजन का था, कितने किलो का, कितने ग्राम का, वो आपको यहाँ पे दर्शा देना है। उसका जन्म का पंजीकरण तो ओबियसली होगा ही, तो हाँ वाले पे टिक मारना है। अगर प्राइवेट वाले पे अगर एडमिट हुआ होगा या घर पे हुआ होगा तो नहीं होगा, तो नहीं वाले पे टिक मारना है। उसके बाद बच्चे की स्थिति है, तो अगर बच्चा जीवित है तो जीवित पे टिक मारना है, अगर बच्चा मर गया है तो मृत्यु पे टिक मारना है। तो इससे पता चलता है कि अगर बच्चा मर भी जाए फिर भी ghar ka Daura भरना पड़ता है, और बच्चा जीवित है फिर भी ghar ka Daura भरना पड़ता है। तो जिस भी कंडीशन में है बच्चा उस कंडीशन पे टिक मार देना है। उसके बाद साइड में आपको लेके आता हूँ, यहाँ पे देखिए दिया है गृह भ्रमण की तिथि। तो पहला दिन अगर दो तारीख को बच्चा पैदा हुआ था, पहला दिन को दो तारीख लिख देना है। उसका तीसरा दिन तो ओबियसली दो दिन बाद तीसरा दिन होगा, तो तीसरा दिन चार तारीख होगा, तो चार तारीख भर देना है। उसके सातवां दिन आठ तारीख होगा, चौदहवां दिन पंद्रह तारीख होगा, मतलब तीसरा दिन कौन सा तारीख पड़ेगा, सातवां दिन आप फिर जांच करने जाते हैं तो कौन सा तारीख पड़ा था, चौदहवां दिन आप चेक करने गए तो कौन सा तारीख पड़ा, उसके बाद इक्कीसवां दिन, उसके बाद अट्ठाईसवां दिन, उसके बाद बयालीसवां दिन। तो इस तरह का ये है, उस पर आपको डेट मेंशन कर देना, आगे पीछे भी होगा तो चलेगा, उसमें कोई चिंता की बात ही नहीं है। उसके बाद यहाँ दिया बच्चे की टीकाकरण की स्थिति, तो बीसीजी का डेट और हेपेटाइटिस बी का डेट यहाँ पे भर देना है। उसके बाद डेढ़ महीने बाद जो जब उसको पेंटा फर्स्ट पड़ता है तो यहाँ पोलियो का डेट, एफ का डेट और पेंटा वन का डेट भर देना है। उसके साइड में आपको आना है, यहाँ देखिए मातृ एवं बाल सुरक्षा कार्ड में नवजात शिशु का वजन दर्ज किया गया है। अगर किया, किया गया है तो हाँ लिख देना, अगर नहीं किया गया है तो नहीं लिख देना। मतलब जो कार्ड है उसमें उसका वजन लिखा है या नहीं है वही पूछ रहा है, तो यहाँ पे आपको हाँ लिख देना है। उसके बाद नीचे वाले कागज़ में आते हैं तो यहाँ देख सकते हैं वो ऊपर वाला तो आशा के लिए था, आशा अपने पास फाड़ करके रख लेगी, और नीचे जो दिया है थोड़ा सा सेम एज सेम उसी के तरह है, तो सेम एज सेम उसी की तरह यहाँ पे भी फिल कर देना है ये वाला पूरा, वहाँ से लेकर यहाँ तक। उसके बाद नीचे दिया है नवजात शिशु का प्रथम परीक्षण, तो यहाँ पे आपको नया लिखना पड़ेगा कुछ, तो आपको एक एक ऑप्शन बता देते हैं कहाँ पे क्या क्या है। तो देखिए यहाँ सबसे पहले दिया है प्रसव का समय, नंबर एक पे दिया है, तो प्रसव जितने बजे हुआ, जितने बजे बच्चे की पैदाइश हुई उस समय को लिख देना है, कितने बज के कितने मिनट में है वो लिख देना है। उसके बाद यहाँ दिया गर्भधारण अवधि पूरी होने की तिथि, तो उसी दिन का डेट डालना है जिस दिन बच्चा पैदा हुआ है, दिन महीना साल लिख देना है। उधर बच्चे का जन्म कितने सप्ताह में हुआ है, यदि बच्चा पैंतीस सप्ताह से कम समय में पैदा हुआ है तो ध्यान दें। तो जब ज़्यादातर बच्चे पैंतीस सप्ताह के बाद ही पैदा होते हैं, हम अड़तीस सप्ताह में, चालीस सप्ताह में, इकतालीस, बयालीस सप्ताह में, तो एवरेज में आप इकतालीस, चालीस, उनतालीस ये तीन में से कुछ भी एक डाल देना। उसके बाद प्रथम परीक्षण की तिथि एवं समय दिया है, तो प्रथम परीक्षण होता है जब जैसे ही बच्चा पैदा होता है उसी टाइम प्रथम परीक्षण किया जाता है, तो उसी समय को यहाँ डाल देना है, वही तिथि डालना है जिस दिन बच्चा पैदा हुआ, और उतने बजे जितने बजे बच्चा पैदा हुआ उसी का समय देना है। बारह बजे हुआ है, कितने मिनट में हुआ वो डाल देना है आपको। उसके बाद यहाँ साइड में दिया है माँ, क्या माँ को कोई परेशानी है, तो वैसे ज़्यादातर नहीं होता है, तो यहाँ पे आपको दिया है ऑप्शन में बहुत अधिक रक्त स्राव, मतलब ज़्यादा ब्लडिंग जा रहा है, तो आपको यहाँ नहीं लिखना है। अगर जा रहा है तब हाँ लिखना है, लेकिन ज़्यादातर कंडीशन आपको नहीं लिखना है, क्योंकि आप हाँ लिखेंगे तो जांच के लिए उधर से ऑफिसर डॉक्टर सब आ जाएगा। और यहाँ नीचे दिया है बेहोशी, तो इसमें भी आपको नहीं लिखना, अगर आप हाँ लिखते हैं तो फिर जांच के लिए आ सकता है। उसका नीचे दिया जन्म के बाद शिशु को क्या पिलाया गया, तो ओबियसली माँ का दूध ही पिलाया जाता है। बहुत सारी औरत के अगर दूध नहीं बनती है तो पानी पिलाया जाता है, बच्चे को शहद पिलाया जाता है, तो ज़्यादातर में आप माँ का दूध वाले में ही टिक मारेंगे। तो उसके बाद थोड़ा जूम करता हूँ, ये नीचे वाला पेज है। देखिए यहाँ दिया है कि शिशु को सर्वप्रथम कब स्तनपान कराया गया, तो ओबियसली एक घंटे के अंदर में कराया जाता है, तो आप 50 मिनट लेट टाइम डाल करके यहाँ पे टाइम मेंशन कर देना है, या एक घंटे बाद वाला भी टाइम मेंशन कर देना। ऊपर आपने जिस तरीके से टिक मारा उसके हिसाब से यहाँ पे मेंशन कर देना है।
उसके बाद देखो शिशु को स्तनपान कैसे किया गया, तो ज़बरदस्ती कराया जाता है, तो पहले वाले में आपको टिक मार देना है। कमजोरी से ये सब आपको नहीं टिक मारना, खाली छोड़ देना है। उसके यहाँ दिया नौवें नंबर पे क्या माँ को स्तनपान कराने में कोई परेशानी हो रही है, तो यहाँ हाँ या नहीं दिया है ऊपर बॉक्स, तो यहाँ नहीं वाले में टिक मार देना है। उसके बाद नीचे भी दिया है वही, यदि स्तनपान कराने में कोई परेशानी हो रही हो तो परेशानी का नाम लिख के सहायता के लिए, तो यहाँ पे भी आपको नहीं लिख देना है की गई कार्रवाई में। उसके बाद नीचे दिया है शिशु की पहली स्वास्थ्य जांच परीक्षण, तो ये सब में वैसे नहीं नहीं लिखना है आप लोग को, ठीक है। शिशु के शरीर का तापमान, तो यहाँ की गई कार्रवाई में नहीं लिख देना है, क्योंकि आप यहाँ हाँ या फिर कार्रवाई लिखेंगे तो इसमें दिक्कत हो जाती है। उसके बाद शिशु की आँख की स्थिति, तो यहाँ सामान्य वाले पे टिक मारना है, सूजी हुई को छोड़ देना है। उसके क्या नाभि नाल से रक्त स्राव हो रहा है, तो नहीं वाले पे टिक मारना है, हाँ वाला खाली छोड़ देना है। नीचे की गई कार्रवाई में भी नहीं लिख देना है। उसके बाद नीचे दिया वजन किलोग्राम में, तो कितना किलो का था और कितने ग्राम का था वो यहाँ पे आपको लिख देना है। उसके बाद वजन मशीन के पैमाने का रंग, ओबियसली आपको यहाँ पता है कि ज़्यादा अगर वजन होता है बच्चा का तो हरा वाले लाइन पे आता है, और अगर मीडियम वाला बच्चा रहता है मीडियम वजन का तो पीले वाले पे आता है, और जब बच्चा कुपोषित पैदा होता है तो लाल वाले पे आपको टिक मारना पड़ता है। उसका नीचे दिया है सारा अंग सुस्त है, कम दूध पी रहा है, इन सब में नहीं नहीं वाले में टिक मार देना है, हाँ वाले में छोड़ देना है। उसके बाद पहला वाला पेज भर गया, अब दूसरे तरफ वाला दिखा देता हूँ दूसरी तरफ क्या क्या भरना है। यहाँ जो ऊपर वाले जितने भी बॉक्स हैं सारे में हाँ हाँ वाले में टिक मारना है। देखिए सबसे नंबर वन पे दिया है नवजात शिशु की नियमित देखभाल हो रही है, हाँ पे टिक मारना है। बच्चे को साफ कपड़े से पोछा गया, हाँ वाले में टिक मारना है। बच्चे को गर्म रखा गया, हाँ वाले में टिक मारना है। उसके बाद बच्चे को स्नान नहीं कराया गया, हाँ वाले में टिक करना है। उसके बाद बच्चे को कपड़े से लपेट कर माँ के पास रखा गया, हाँ वाले में टिक करना है। उसके बाद केवल स्तनपान शुरू कराया गया, हाँ वाले में टिक मारना है। और नीचे दिया है मुड़ा हुआ अंग, ये सबको खाली छोड़ देना, कुछ भी नहीं करना आपको। उसके बाद नीचे है girihabharaman माता एवं नवजात शिशु के परीक्षण प्रपत्र। देखिए यहाँ दिया चौबीस घंटे में माँ कितने बार भरपेट भोजन करती है, तो चार बार, मतलब पहले और दूसरे बॉक्स में चार चार लिखना है। उसके बाद सातवें चौदहवें दिन वाले में आपको पाँच पाँच लिख देना है। उसके बाद छः छः, उसके बाद लास्ट में सात लिख देना है, मतलब सात टाइम खाना खाती है। उसका नीचे दिया है दूसरे नंबर पे रक्त स्राव एक दिन में कितने पैड बदलने पड़ते हैं, तो पहले दो दिन वाले बॉक्स में आपको दो दो पैड लिखना है, उसके बाद एक एक पैड, उसके बाद जीरो जीरो तीन दिन कर देना है। उसे सर्दी के मौसम में क्या बच्चे को गर्म रखा गया, ये सब में इधर जो ऊपर दिया है तीन बॉक्स कंटिन्यू पे हाँ हाँ वाले में टिक मारना है।
यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको सब में हाँ हाँ वाले में टिक मार देना है। उसके नीचे दिया तापमान मापे और जांच करें दिया है, तो 100 डिग्री से कम रखना है और 95 डिग्री से ऊपर रखना है। तो 96, 96, 97, 97, एवरेज में 98, 98, 99 इस तरीके से भर देना है। 96 से लेकर 99 के बीच में आपको आगे पीछे करके कुछ भी भर देना है। उसके बाद नीचे दिया बदबूदार पानी आना, ये सब बॉक्स यहाँ से लेके यहाँ तक आपको सब में नहीं नहीं वाले में टिक मारना है। उसके बाद नीचे दिया है नवजात शिशु की स्वास्थ्य जांच, तो आंखें सूजी हुई है, इसमें भी नहीं नहीं सब में टिक मार देना है। उसके बाद यहाँ दिया है वजन के लिए, तो पहले दो दिन 100-100 ग्राम बढ़ाना है, उसके बाद 200-200 ग्राम हर बॉक्स में बढ़ाते जाना है। जैसे अगर तीन किलो 250 ग्राम है तो अगले वाले में तीन किलो 350 ग्राम होगा, फिर उसके बाद इस वाले में तीन किलो 450 ग्राम होगा, फिर उसके बाद आपका सात दिन का गैप होगा तो तीन किलो 650 ग्राम होगा, फिर तीन किलो 850 ग्राम, इसी तरह 200-200 ग्राम बढ़ाते जाना है। उसके बाद नीचे दिया है बच्चे का तापमान के लिए, तो यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है 94 से लेकर 98 के बीच में यहाँ तापमान रखना है, 94, 94, 95, 95 एवरेज में भर देना है, 96, 96, उसका 97 कर देना है इस तरीके से एवरेज में। उसके बाद यहाँ से लेकर के यहाँ तक सब में आपको नहीं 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 सब बॉक्स में नहीं नहीं भरना है। उसके बाद नीचे आपको लेके आते हैं, नीचे भी है यहाँ, यहाँ से लेकर के यहाँ तक सभी बॉक्सों में नहीं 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 सब में नहीं लिखना है। जब ये सब में आप नहीं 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 लिख देंगे, भर देंगे पूरे में। उसका नीचे दिया है लाभार्थी का हस्ताक्षर या फिर अंगूठे का निशान, अगर साइन करती तो साइन करवाना है सभी बॉक्सों में, और यदि थप्पा मारती है तो थप्पा लगवाना है। उसके बाद नीचे दिया है आशा का नाम, आशा अपना नाम लिख देगी, यहाँ आशा अपना हस्ताक्षर कर देगी। उसके बाद जिस दिन रिपोर्ट जमा करेगी उस दिन का यहाँ डेट डाल देगी। उसके बाद यहाँ नीचे दिया है पर्यवेक्षक का नाम, मतलब आशा फैसिलिटेटर का नाम रहेगा। उसके बाद आशा फैसिलिटेटर को ये कागज़ जमा कर देना है, या फिर आशा फैसिलिटेटर खुद लेने आएगी। तो इस फॉर्म में hbnc form या फिर घर के दौरे में बस इतना ही लिखना था।
तो I hope कि आपको फुल डिटेल के साथ इस वीडियो में पता चल गया होगा। तो फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।